नमस्कार दोस्तों, मैं सुमित चीमा स्वागत करता हूं आपका आज की एक नई वीडियो में। आज की वीडियो में आपके लिए लेकर के आ गया हूं दोस्तों swaraj code केकड़ा tractor भी आप इसको कह सकते हो स्वराज का। ये सिंगल सिलेंडर का tractor है दोस्तों, ग्यारह हॉर्स पावर का, तीन सौ नवासी सी सी के इंजन के साथ में आता है। पेट्रोल ऑपरेटेड इंजन है इसके अंदर और जो गियर बॉक्स है वो स्लाइडिंग मैश गियर बॉक्स इसके अंदर दिया गया है। आपको जो स्पीड मिलने वाली है वो छः स्पीड मिलने वाली है इसके अंदर। छः स्पीड आपको मिलेंगी फॉरवर्ड जाने के लिए और तीन स्पीड आपको मिलेंगी इसके अंदर रिवर्स जाने के लिए। यहाँ पर क्या है कि इसका जो मैकेनिज्म है वो बिल्कुल ही डिफरेंट दिया गया है, अभी तक के ट्रैक्टरों से सबसे अलग है। ये जो ऑपरेशनल एरिया है इसका वो भी डिफरेंट है और ऑपरेट करना भी बिल्कुल ही डिफरेंट है। जैसे आप बाइक वगैरह चलाते हो ना, उस तरीके से इसको ऑपरेट कर सकते हो। आप इसका स्टीयरिंग देखो, जैसे बाकी ट्रैक्टरों में अमूमन ट्रैक्टरों में स्टीयरिंग मिलता है वैसा स्टीयरिंग भी नहीं है इसके अंदर, बिल्कुल ही डिफरेंट मॉडल ये कंपनी ने बनाया है दोस्तों। यहाँ पर आप देख रहे हो तो हेलोजन बल्ब के साथ में ही सिंगल हेडलाइट है, लाइक आपका जैसे बाइक वगैरह में आपको मिलती है उसी तरीके की हेडलाइट इसके अंदर ये दी गई है। ये यहाँ पर आपको डीजल इसके अंदर पेट्रोल टैंक दिया गया है दोस्तों। जो एयर क्लीनर है वो ड्राई टाइप का मिल जाता है इसके अंदर, जैसे कि अमूमन आपको पेट्रोल इंजन में देखने को मिलता है। अट्ठारह बीस लीटर के आसपास का जो इसके अंदर पेट्रोल टैंक है वो देखने को आपको मिल जाता है। यहाँ पर अगर बात करूँगा टायर्स की तो आगे के टायर आपको इसके अंदर अपोलो के मिलने वाले हैं। टायर साइज जो रखा गया है यहाँ पर चार नौ के आगे के टायर मिलेंगे और जो पीछे के टायर है वो मिलेंगे इसके अंदर छः चौदह के। यहाँ पर जो ऑपरेशनल एरिया है वो भी बिल्कुल डिफरेंट मिलने वाला है। इस तरीके से आप इसके ऊपर बैठ सकते हो और काफ़ी इजीली आप इसको बाइक की तरह ही ऑपरेट कर सकते हो। जैसे बाइक वगैरह में एक्सीलेटर दिया रहता है वैसे ही इसके अंदर दिया गया है। ये इसकी हैंड वाली रेस दी गई है, ये इसके बाइक की तरह ही सेम कंट्रोल दिए गए हैं, लाइट के, इंडिकेटर के, हॉर्न का भी यहाँ यहीं पर दिया गया है दोस्तों। ये आप देखो, ये पास वगैरह के लिए भी स्विच यहाँ पर दिया गया है दोस्तों। और यहाँ पर जो इसके अंदर क्लच है, सिंगल ही क्लच के साथ में ही tractor आता है। ब्रेक इसके अंदर ऑयल इमर्स डिस्क ब्रेक आपको मिलने वाले हैं। यहाँ पर ये इसका पार्किंग का ब्रेक है, यहाँ इस तरीके से आप इसको इंगेज डिसंगेज कर सकते हैं। ये इसके अंदर आपका हाइड्रोलिक को ऊपर नीचे करने के लिए लीवर दिया गया है, सिंगल ही लीवर इसके अंदर ये दिया गया है दोस्तों। ये इसके अंदर जो आप देख रहे हैं लीवर है, ये डिफरेंशियल लॉक का लीवर है। इसको अगर आप लॉक कर दोगे तो पीछे के जो टायर्स हैं वो एक साथ आपका वर्क करना स्टार्ट कर देंगे। यहाँ पर आप इसका डैशबोर्ड देखोगे, बिल्कुल ही डिफरेंट है, सिंपल सा डैशबोर्ड दिया गया है, आर पी एम मीटर है, साथ में ही इसके अंदर ये फ्यूल का मीटर है और ये इसका our metre है। छत्तीस सौ आर पी एम पर जो tractor है वो अपनी मैक्सिमम पावर प्रोड्यूस करके आपको देता है दोस्तों। ये यहाँ पर अगर बात कर लेता हूँ मैं इसकी लिफ्टिंग कैपेसिटी की, जैसे पीछे आप देख रहे हो जे टाइप के ब्लेड वाला रोटावेटर लगा भी हुआ है इसके पीछे। इसके अंदर दो सौ बीस किलोग्राम की लिफ्टिंग कैपेसिटी आपको मिल जाती है और लगभग नौ पॉइंट छियालीस एच पी की, यानी कि लगभग दस एच पी की पी टी ओ पावर मिल जाती है। और tractor आपका मात्र ग्यारह एच पी का, यानी कि मात्र एक एच पी रिड्यूस हुई है इसकी पी टी ओ में, सेम पी टी ओ एच पी आपको मिल जाती है। ऐसा क्यों है? क्योंकि डायरेक्ट शाफ्ट आ रही है इसकी पी टी ओ की इंजन से ही, कोई उसके अंदर बीच में कोई जॉइंट वगैरह नहीं है, तो इसलिए आपको पी टी ओ एच पी जो है वो भी अच्छी खासी इस tractor के अंदर देखने को मिलने वाली है दोस्तों। बाकी tractor को स्टार्ट करके और चला करके भी मैं आपको ज़रूर दिखाता। अब मैं हूँ महाराष्ट्र में और महाराष्ट्र की एक डीलरशिप पर मैं हूँ आज। यहाँ पर इनके पास में ना तो tractor के अंदर पेट्रोल है ना कुछ, तो मजबूर हूँ आपको चला कर नहीं दिखा सकता। बाहर भी निकाल करके लाए हैं तो चार लोगों ने धक्का इसे लगाया, बड़ी शानदार तरीके से बाहर निकाल निकाल करके ये इस लोकेशन पे लगाया है आप लोगों के लिए, ताकि आप लोगों को इसके जो फीचर्स हैं वो बता सकूं, वो दिखा सकूं। किसी नेक्स्ट वीडियो में आपको इसका काम भी दिखाऊंगा और इसकी आवाज़ भी सुनवा दूंगा दोस्तों। बाकी कीमत की बात मैं कर लेता हूँ तो लगभग इसकी जो कीमत है, अनुमानित प्राइस बता देता हूँ, एग्जैक्ट नहीं है, दो से लेकर के ढाई लाख के आसपास में इसकी जो प्राइस है वो देखने को मिल जाएगी। प्राइस तीन लाख के आसपास भी हो सकती है, क्योंकि मुझे एग्जैक्ट नहीं है कि इसकी प्राइसिंग क्या रखी है कंपनी ने। तो प्राइस के लिए आप अपने नज़दीकी शोरूम पर विजिट कर सकते हैं। बाकी कैसी लगी वीडियो अपनी राय ज़रूर दे सकते हैं। वीडियो पसंद आई हो लाइक सब्सक्राइब फॉलो कर सकते हैं और वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कर सकते हैं, क्योंकि ऐसा ही कंटेंट आपके लिए लेकर के आते रहते हैं, नई नई वीडियोस लेकर के आते रहते हैं। तो ये थी आज की वीडियो। मैं मिलूंगा आपसे ऐसी ही किसी नई और शानदार वीडियो के साथ। तब तक के लिए हृदय की गहराइयों से मुस्कुराहट के साथ प्रेम पूर्वक धन्यवाद।